A ticket agent sells 42 tickets to a play. The tickets cost rupees two ninety nine each. तो एक टिकट का एजेंट है जो कि रोज 42 टिकट्स बेचता है एक प्ले के लिए और एक टिकट का दाम हमें दे रखा है टू नाइन्टी नाइन रुपीज के बराबर। Use rounding to estimate the total rupees taken in from the sales of the tickets. तो हमें राउंडिंग का इस्तेमाल करके पता लगाना है कि इतनी सारी टिकटें बेचने पर कुल कितने रुपए की कमाई होती है। तो अगर हमें राउंड करने के लिए नहीं कहा गया होता, अगर हमें एस्टिमेट नहीं निकालना होता, तो टोटल कॉस्ट को निकालने के लिए हम एक टिकट की प्राइस को मल्टीप्लाई कर देते टोटल नंबर ऑफ टिकट्स जो कि बिकी हुई होती। तो 299 टाइम्स 42 ये हमें बताता कि कुल कितनी कमाई हो रही है। लेकिन हमें यहाँ पर एग्जैक्ट कॉस्ट कैलकुलेट करने के लिए कहा नहीं जा रहा है, हमें तो एस्टिमेट करना है। इसलिए हम यहाँ इन दोनों नंबर्स को नियरेस्ट टेन में राउंड कर देंगे और उसके बाद देखेंगे कि लगभग कितनी कमाई हुई है। तो 299 को नियरेस्ट टेन में राउंड करने के लिए हमें टेंस की प्लेस के राइट वाले डिजिट यानी कि 9 को देखना होगा और क्योंकि ये 5 से बड़ा है हमारा ये नंबर राउंड अप हो जाएगा। तो 299 को राउंड अप करने पे हमें मिलता है 300। यहाँ पर ये इसका राउंडेड फॉर्म है। और अगर हम इसी तरीके से 42 को राउंड करें तो 42 में अगर हम अपने वंस की प्लेस को देखते हैं, टेंस के राइट वाले प्लेस को, तो यहाँ हमारे पास है 2 और क्योंकि ये 5 से छोटा है तो हमारा ये नंबर राउंड डाउन हो जाएगा और इसे राउंड डाउन करने पे हमें मिलता है 40। 42 को हम 40 में राउंड डाउन कर सकते हैं। और टोटल कॉस्ट का एस्टिमेट निकालने के लिए हमें अब 300 को मल्टीप्लाई कर देना होगा 40 से। तो 300 को 40 से मल्टीप्लाई करने का मतलब है कि हम यहाँ पर 3 टाइम्स 4 ले सकते हैं। हम यहाँ 3 और 4 को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो 3 और 4 को मल्टीप्लाई करने पे हमें मिलता है 12 और उसके बाद यहाँ पर जितने भी ज़ीरोज़ हैं हम इसके आगे लगा सकते हैं। तो यहाँ पर ये ऑरेंज वाला एक ज़ीरो है हमारे पास और इसके अलावा ये ब्लू वाले दो ज़ीरोज़ हैं। तो यहाँ पर 300 टाइम्स 40 ये हो जाता है 12,000 के बराबर। तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि उस प्ले की लगभग सेल ये बराबर होगी 12,000 रुपीस के।